Hello everyone, welcome back to Tayari online. मैं हूं सुधा। आज के वीडियो में हम 7 May 2021 से बनने वाले Daily Current Affairs के सभी क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। साथ ही आपको बताए जाएंगे प्रश्नों से संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। ये वीडियो आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है, तो वीडियो को आप अंत तक देखें। यदि आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आप हमें ज्वाइन करें टेलीग्राम ग्रुप पर। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। जी के current affairs and latest updates के लिए Tayari Online को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। आप हमसे इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न। इकोनॉमिक अफेयर्स की कैबिनेट कमेटी ने हाल ही में किस बैंक के रणनीतिक विनिवेश के लिए सैद्धांतिक मंजूरी दी है? तो देखिए वो बैंक है IDBI. Option number D इसका करेक्ट आंसर है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखिए, तो हाल ही में केंद्र सरकार की इकोनॉमिक अफेयर्स की कैबिनेट कमेटी ने आईडीबीआई बैंक के रणनीतिक विनिवेश के लिए सैद्धांतिक मंजूरी दी है, जिसके तहत इस बैंक के मैनेजमेंट कंट्रोल भी ट्रांसफ़र किया जाएगा। इस समय बैंक के चौरानवे प्रतिशत से ज़्यादा हिस्सेदारी सरकार और एलआईसी के पास है। जल्द ही एलआईसी के पास इस बैंक का मैनेजमेंट कंट्रोल भी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ममता बनर्जी ने हाल ही में कौन सी बार बंगाल की मुख्यमंत्री का पदभार संभाला है? तो देखिए उन्होंने तीसरी बार बंगाल की मुख्यमंत्री का पद संभाला है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखिए, तीसरी बार बंगाल की मुख्यमंत्री का पदभार ममता बनर्जी को मिला है। वे वर्तमान में एकमात्र मौजूदा महिला मुख्यमंत्री हैं। वे 2011 में पहली बार मुख्यमंत्री बनी थी, तो वे लोकसभा सांसद थीं। वे शीला दीक्षित के बाद तीसरी बार मुख्यमंत्री चुनी जाने वाली दूसरी महिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने दिल्ली के बहत्तर लाख गरीबों को दो महीने का मुफ्त राशन देने की घोषणा की? तो देखिए ये घोषणा किया गया है अरविंद केजरीवाल जी के द्वारा। अरविंद केजरीवाल दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं, तो यहाँ देखिए दिल्ली के बहत्तर लाख गरीबों को दो महीने का मुफ्त राशन देने की घोषणा की गई है। साथ ही उन्होंने दिल्ली के ऑटो और टैक्सी चालक को पाँच हजार रुपये की मदद देने की भी घोषणा की है। दिल्ली की सरकार ने दिल्ली में रजिस्टर्ड मजदूरों की मदद करने की भी घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस लड़ाकू विमान को बनाने में अहम भूमिका निभाने वाले डॉक्टर मानस बिहारी वर्मा का हाल ही में निधन हो गया? तो देखिए डॉक्टर मानस बिहारी वर्मा, उन्होंने तेजस विमान को बनाने में अहम भूमिका निभाई थी। Option number B correct answer है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं। तो भारत के लड़ाकू विमान तेजस को बनाने में अहम भूमिका निभाने वाले डॉक्टर मानस बिहारी वर्मा का हाल ही में 78 साल की उम्र में निधन हो गया। वे पूर्व राष्ट्रपति कलाम के सहयोगी रहे थे। उन्होंने इस अतुलनीय योगदान के लिए पद्मश्री सम्मान से भी सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय सेना ने हाल ही में किस राज्य के उत्तरी भाग में पहला ग्रीन सोलर एनर्जी प्लांट शुरू किया है? तो देखिए, यह शुरू किया गया है सिक्किम राज्य में। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं। भारतीय सेना ने हाल ही में उत्तरी सिक्किम में सैनिक दलों के लिए नवीकरणीय ऊर्जा का दोहन करने के उद्देश्य से पहला ग्रीन सोलर एनर्जी प्लांट शुरू किया है। छप्पन किलोवाट की क्षमता वाला यह ग्रीन सोलर एनर्जी प्लांट परियोजना को आईआईटी मुंबई के सहयोग से पूरा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आरबीआई ने हाल ही में कोरोना काल में इमरजेंसी हेल्थ सेवाओं को पूरा करने के लिए कितने करोड़ का लोन देने की घोषणा की है? तो देखिए, आरबीआई ने पचास हजार करोड़ रुपए की लोन देने की घोषणा की है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स में वही सारी बातें हैं। साथ ही आरबीआई ने विभिन्न सेक्टर्स को राहत उपलब्ध कराने के लिए रिजोल्यूशन फ्रेमवर्क 2.0 की घोषणा भी की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस योजना के तहत used cooking oil waste biodiesel की फर्स्ट सप्लाई को लॉन्च किया है? तो देखिए, वो योजना है एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट योजना। Option number B correct answer है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं। पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने हाल ही में एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट योजना के तहत हर्ट इंडियन ऑयल से used cooking oil based biodiesel मिश्रित डीजल की फर्स्ट सप्लाई लॉन्च की, जिसका उद्देश्य देश में निर्मित बायोडीजल आपूर्ति को बढ़ावा देना और आयात निर्यात को कम करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीआई ने विवेकपूर्ण मानदंडों का उल्लंघन करने के लिए हाल ही में किस बैंक पर जुर्माना लगाया है? तो देखिए, जुर्माना लगाया गया है आईसीआईसीआई बैंक पर। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक ने हाल ही में आईसीआईसीआई बैंक पर विवेकपूर्ण मानदंडों का उल्लंघन करने के लिए तीन करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। आईसीआईसीआई बैंक ने बैंकों के वर्गीकरण, मूल्यांकन और निवेश पोर्टफोलियो के प्रूडेंशियल नॉर्म्स के नियमों को पालन नहीं करने पर यह जुर्माना उस पर लगाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय में मराठा आरक्षण पर रोक लगाई। तो चलिए इसके बारे में आपको विस्तार से बताएं। यहाँ देखिए, भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने हाल ही में राज्य में मराठा आरक्षण पर रोक लगा दी, क्योंकि यह आरक्षण की 50% सीमा को पार कर रहा है।
सर्वोच्च न्यायालय ने महाराष्ट्र के उस कानून को असंवैधानिक करार दे दिया जिसने मराठा समुदाय को रोजगार और सार्वजनिक शिक्षा में उनके कोटा के लिए आरक्षण की गारंटी दी थी। चलिए अब आपको इसकी शुरुआत की कहानी बताएं तो 2016 में मराठा क्रांति मोर्चा के तहत कई मराठा एक साथ आए। उन्होंने अहमदनगर के कोपडी गांव में एक 15 वर्षीय लड़की के बलात्कार और हत्या के विरोध में हाथ मिलाया। हालांकि कोपडी घटना एक ट्रिगर थी। यह बाद में शैक्षणिक स्थानों और सरकारी नौकरियों में मराठा समुदाय के लिए आरक्षण पर केंद्रित हो गया था। 2017 में बड़े पैमाने पर मौन रैलियां आयोजित की गई। उन्होंने किसानों के लिए कर्ज माफी, कोपड़ी की लड़की के लिए न्याय की मांग की। 2018 में सड़क विरोध प्रदर्शन हिंसक हो गया। कई लोगों ने आत्महत्या भी की। एक मराठा लाख मराठा उनका नारा था। 2018 में महाराष्ट्र राज्य सरकार ने महाराष्ट्र सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े अधिनियम के तहत मराठों को आरक्षण प्रदान किया। इस अधिनियम को विधानसभा और परिषद दोनों में अनुमोदित किया गया था। उच्च न्यायालय में आरक्षण को चुनौती दी गई। अब देखिए, एक जनहित याचिका में बॉम्बे उच्च न्यायालय में एसईबीसी के तहत आरक्षण को चुनौती दी गई। उच्च न्यायालय ने आरक्षण को बरकरार रखा और कहा कि आरक्षण 16% के बजाय शिक्षा में 12% और नौकरियों में 16% होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑक्टोबर फेस्ट क्या है? तो देखिए, ऑक्टोबर फेस्ट जो है वह फेस्टिवल है। यह अक्टूबर के महीने में मनाया जाता है। तो चलिए इसके बारे में आपको बताएं। यहाँ देखिए, ऑक्टोबर फेस्ट एक वार्षिक त्यौहार है जो अक्टूबर के महीने में म्यूनिख जर्मनी में दो सप्ताह तक मनाया जाता है। कहाँ मनाया जाता है? तो म्यूनिख, जर्मनी के म्यूनिख में मनाया जाता है दो सप्ताह तक। जर्मन सरकार ने घोषणा की को हाल ही में जर्मन सरकार ने यह घोषणा की कि कोविड नाइन्टीन के कारण ऑक्टोबर फेस्ट का उत्सव जो है वह रद्द कर दिया गया है। यह लगातार दूसरा वर्ष है जब जर्मनी में यह समारोह रद्द किया जा रहा है। चलिए अब आपको ऑक्टोबर फेस्ट के बारे में बताएं। 16 से लेकर के 18 दिनों का यह त्यौहार है जो सितंबर अक्टूबर के महीने में मनाया जाता है। इस समारोह में दुनिया भर के 6 मिलियन से अधिक लोग भाग लेते हैं। इसे स्थानीय रूप से डी वाइसन कहा जाता है। यह त्यौहार बेवेरियन संस्कृति का एक हिस्सा है। यह वर्ष 1810 से जर्मनी में मनाया जाता है। इस त्यौहार के दौरान बड़ी मात्रा में बियर का सेवन किया जाता है। 2013 में दशमलव सात मिलियन लीटर से अधिक बियर का सेवन किया गया था। म्यूनिख के नागरिकों को 12 अक्टूबर 1810 को प्रिंसेस थेरेस के साथ किंग लुडविग की शादी के समारोह में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया था। राजा लुडविग बाद में किंग लुइस बने। मार्च क्रांति या 1848 क्रांतियों तक वे सत्ता में रहे। शादी के दौरान एक परेड हुई और तब यह एक वार्षिक कार्यक्रम बन गया। तो आज की ये जानकारी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके अवश्य बताएं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपका कोई सुझाव है तो आप अपने सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। तो मिलते हैं आपसे नए दिन नए प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।